Students, today we are going to start exercise 1.5. Previous video के अंदर मैंने आपको बताया था कि कैसे हम डिनोमिनेटर को रेशनलाइज कर सकते हैं, और उसके भी आगे एक वीडियो में मैंने आपको बताया था कि what do mean by rational number and what do mean by irrational number. So rational number means what? The number which is represent in the form of p upon q. या तो हमने डेसिमल एक्सपांशन के बारे में भी डिस्कस किया था स्टूडेंट्स, उसके अंदर दो टाइप के डेसिमल एक्सपांशन थे। एक टर्मिनेटिंग हो उसको भी रेशनल कह सकते हैं। देखो रेशनल नंबर को हम टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन हो उसको भी हम रेशनल नंबर कह सकते हैं, या तो नॉन टर्मिनेटिंग हो बट रिपीटिंग डेसिमल एक्सपांशन हो, तो ये दोनों के दोनों क्या है, रेशनल नंबर्स है students, right. But irrational numbers में क्या होगा, non repeating, sorry non terminating and non recurring. Okay, ये ऐसा अगर टर्मिनेटिंग डेसिमल, ऐसा अगर डेसिमल एक्सपांशन आपको मिलता है तो इसे हम इरेशनल नंबर कह सकते हैं, ठीक है। So the question one is classify the following number as a rational और इरेशनल। नीचे आपको जो नंबर्स दिए हैं वो आपको क्लासीफाई करना है कि वो रेशनल नंबर है या इरेशनल नंबर है। So let us start with the first question, that is 2 minus root five. यहां पे देखो स्टूडेंट्स, 2 जो है वो रेशनल नंबर है, माइनस रूट फाइव जो है वो इरेशनल नंबर है स्टूडेंट्स। चलो रेशनल माइनस इरेशनल तो हमेशा क्या मिलेगा, irrational. Clear? So this is what irrational number. 2 minus root 5 is irrational numbers. Now the second question is 3 plus root 23 minus root 23. चलो ये ब्रैकेट में है तो पहले इसको ब्रैकेट सॉल्व कर देते हैं, ओपन कर देते हैं। तो 3 प्लस रूट 23 हो गया स्टूडेंट्स, माइनस रूट 23। ओके, ये plus root 23 minus root 23 दोनों क्या हो गया, कट, इज इक्वल टू 3। तो आंसर क्या बचा, 3, which is called rational number. Okay, clear है students? Now third question is 2 root seven upon seven root seven.
ओके, इस तरीके से का आपको क्वेश्चन दिया है। तो देखो रूट सेवन रूट सेवन क्या हो जाएगा, कट, यहाँ पे क्या बचेगा टू अपॉन सेवन। चलो टू अपॉन सेवन मतलब पी बाई क्यू फॉर्म हो गया स्टूडेंट्स। और हम जानते हैं कि जिस नंबर को, जिस नंबर को हम पी अपॉन क्यू फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं उसे हम क्या कहेंगे, रैशनल नंबर कहेंगे। तो ये कौन सा नंबर हो गया आपका, रैशनल नंबर। ओके, क्लियर है students? Okay, now the fourth number is one upon root two. चलो वन अपॉन रूट टू मतलब ऊपर रैशनल है नीचे इरेशनल है, तो of course rational divided by irrational हमेशा आंसर क्या मिलेगा, इरेशनल। दोनों में से कोई भी एक नंबर अगर इरेशनल है तो हमें आपका आंसर इरेशनल लिख देना है डिवाइड के अंदर, ठीक है। चलो क्लियर। फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन, तो ये नंबर कौन सा हो जाएगा, एक्चुअली इरेशनल नंबर। चलो fifth number that is two pi. As we know that pi is a what, irrational number students, और टू क्या है, रैशनल नंबर। तो rational number multiply irrational number that is also irrational number. So ये भी कौन सी कैटेगरी में आएगा, इरेशनल नंबर की कैटेगरी में आएगा, ठीक है। सो आई होप आपको ये क्वेश्चन नंबर वन समझ में आ गया होगा। So this was the question number one of exercise 1.5। Now moving to the next question, that is question number 2. Question number 2 is simplify each of the following expressions, right? मैंने आपको प्रीवियस वीडियो के अंदर भी बताया था स्टूडेंट्स कि कैसे इसको सिंप्लीफाई करते हैं। So let us start. The first question is 3 plus root three bracket two plus root two. तो यहाँ पे कुछ भी सेम नहीं है तो हम क्या करेंगे, ये 3 लिखेंगे और ये पूरा ब्रैकेट लिख देंगे two plus root two plus ये रूट थ्री लिखेंगे और ये पूरा ब्रैकेट लिख देंगे two plus root two. Clear है स्टूडेंट्स? क्या किया वापस, ये 3 को इसके साथ लिख दिया और ये रूट थ्री को भी इसके साथ लिख दिया। अब मल्टीप्लाई करेंगे, चलो थ्री टू ज़ा six plus three into root two that is three root two. क्या किया, थ्री टू ज़ा six plus three into root two three root two plus, चलो अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, root three into two that is two root three plus root three into root two. चलो दोनों रूट है तो मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो root three into root two that is root six. Clear है स्टूडेंट्स? ओके, नाउ अब आप देखो यहाँ पे कोई भी लाइक टर्म नहीं है, तो this is your answer, right. चलो second question is Three plus root three in the bracket three minus root three. तो this is your A and this is your B, बीच में क्या आया? Plus. This is your A minus B. तो देखो A plus B, A minus B, चलो A plus B, A minus B हो तो उसका एक्सपांशन क्या हो सकता है? A square minus B square. तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? Three square minus root three square. चलो थ्री का स्क्वायर क्या हुआ? नाइन माइनस रूट थ्री का स्क्वायर। चलो रूट थ्री का स्क्वायर यानी मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था स्टूडेंट्स, जब भी कोई भी नंबर रूट हो और ऊपर स्क्वायर हो तो स्क्वायर स्क्वायर रूट हटा देने का, सिर्फ जो नंबर है वो लिख दो। तो रूट थ्री का स्क्वायर थ्री। चलो नाइन माइनस थ्री करेंगे तो आंसर क्या मिलेगा? सिक्स। क्लियर है students? Okay, now the third question is root five plus root two का होल स्क्वायर। तो ये कौन सी आइडेंटिटी के साथ मैच करेगा स्टूडेंट्स? ए प्लस बी का होल स्क्वायर, राइट। चलो ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो तो उसको क्या लिख सकते हैं हम? इसका एक्सपेंशन क्या था? A square plus two A B plus B square, right. तो इस हिसाब से this is your A and this is your B. चलो ए स्क्वायर यानी रूट फाइव का स्क्वायर प्लस टू, दो ब्रैकेट लिखेंगे, प्लस बी यानी रूट टू का स्क्वायर। तो ब्रैकेट में रूट फाइव और इधर क्या लिखेंगे? रूट टू। ओके, चलो रूट फाइव का स्क्वायर यानी फाइव प्लस ये टू का टू एज इट इज, इन दोनों का मल्टीप्लाई होगा स्टूडेंट्स। कुछ स्टूडेंट्स गलती यहाँ पे कर देते हैं, सबका मल्टीप्लाई करेंगे, गलत हो जाएगा। रूट फाइव रूट रूट वाले टर्म का ही मल्टीप्लाई होगा स्टूडेंट्स, राइट। सो ये two as it is, root five into root two that is root ten, five two ज़ा टेन प्लस चलो रूट टू का square, square square root cut, answer क्या बचेगा? सिर्फ टू। चलो ये और ये दोनों लाइक टर्म हो गए। चलो तो फाइव प्लस टू क्या हो जाएगा? Seven plus two root ten. This is the answer. Clear है students? Okay, now the fourth question is root five minus root two in the bracket root five plus root two. चलो ये इसके जैसा ही सम है, a minus b and a plus b. चलो a minus b a plus b हो तो क्या लिख सकते हैं हम? A square minus b square. So what is your a? Root five, तो क्या लिखेंगे इधर? रूट फाइव का square minus what is your b? Root two, तो रूट टू का स्क्वायर। चलो रूट फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा? फाइव माइनस रूट टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा? टू, तो फाइव माइनस टू यानी three. This is the answer. Clear है students? Okay, so this was the question number two of exercise 1.5. Now moving to the next question.
Question number 3 is, recall pi is defined as the ratio of circumference of circle to its diameter. Pi जो है वो किन दोनों चीज का रेशियो है? Circumference of circle to its diameter, that is pi equals to C upon D. C means circumference of circle and D means diameter of circle. This seems to contradict the fact, ये हमारा जो फैक्ट है, क्या है फैक्ट कि pi is a irrational number. हम जानते हैं स्टूडेंट्स पाई कौन सा नंबर है? इरेशनल नंबर। बट ये जो फॉर्मूला दिया है वो हमारे जो एक्चुअल फैक्ट है कि पाई इरेशनल नंबर है उसको कॉन्ट्राडिक्ट करता है। So how will you resolve this contradiction? तो हम ये कॉन्ट्राडिक्शन को कैसे रिजॉल्व करेंगे, राइट? तो एज वी नो दैट क्या दिया हमें यहाँ पे, pi is equal to c upon d, where c and d are rational number. Okay, चलो c upon d मतलब p by q form में रिप्रेजेंट किया, मतलब ये दोनों नंबर कौन से होंगे? रेशनल नंबर्स होंगे। Okay, but as we know that pi is what students? Irrational number. जब हम इसको सॉल्व करेंगे c upon d को तो हमें क्या मिलता है? पाई। तो क्या लिखेंगे? But if we solve c upon d then it gives pi. वो हमें क्या देता है? Pi, because c upon d circumference of circle और डायमीटर ऑफ सर्कल का अगर रेशियो फाइंड करेंगे तो हमें कौन सा एक्सपांशन मिलेगा? Non terminating and non repeating, right? तो ये non terminating and non repeating कौन सा होता है स्टूडेंट्स नंबर? इरेशनल नंबर। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? If we solve c upon d then it gives what? Pi, जो हमें पाई की वैल्यू देता है, राइट? इसका मतलब पाई क्या नंबर है? इरेशनल नंबर है। इसका मतलब सी और डी दोनों में से कोई भी एक इरेशनल नंबर होना चाहिए, या तो दोनों इरेशनल होंगे। देयरफॉर आइदर सी और डी आर इरेशनल और बोथ आर इरेशनल। दोनों में से कोई भी एक या तो दोनों इरेशनल नंबर होंगे तो ही हमें डिवाइड करेंगे तो इरेशनल नंबर मिलेगा। मीन्स व्हाट? देखो rational upon irrational that is irrational, या तो irrational upon rational that is also irrational, या तो दोनों इरेशनल से डिवाइड करोगे तो भी हमें आंसर क्या मिलेगा? इरेशनल। इट मीन्स या तो सी और डी में से कोई भी एक इरेशनल होगा तो आंसर इरेशनल ही मिलेगा, या तो दोनों इरेशनल होंगे तो भी इरेशनल मिलेगा, right? Therefore pi is what?
Irrational number. Clear है students? So this is the question number 3. Okay, now moving to the next question. Number 4 is represent 9.3 on the number line. Students ध्यान देना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आपको अंडर रूट 9.3 को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है। तो इसके अंदर हम कंस्ट्रक्शन भी करेंगे और उसके स्टेप्स भी लिखेंगे, राइट? तो let us start to construct और let us represent the root 9.3 on number line. Okay, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है आपको। तो यहाँ पे स्टेप्स ध्यान से समझना कि कैसे हम इसको नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करेंगे। तो सबसे पहले हमें स्केल से यहाँ पे जो भी नंबर दिया है 9.3 दिया है, राइट? तो जो भी नंबर आपको दिया है उतने मेजरमेंट की आप रे ड्रॉ कर दो। तो सबसे पहले एक रे ड्रॉ कर देंगे हम। चलो ये रे ड्रॉ कर दी हमने यहाँ से, और यहाँ से चलो ये रे ड्रॉ कर दी हमने। ये रे का क्या नाम दे देंगे हम, ए एक्स। ओके, चलो अब यहाँ से 9.3 जितना डिस्टेंस लेना है आपको, 9.3, 1, 9 के बाद 3 पॉइंट्स, 1 2 3, सो दिस इज योर 9.3। ये पॉइंट को हम नाम दे देंगे बी। क्या नाम दे देंगे स्टूडेंट्स? बी नाम दे देंगे। क्लियर? सबसे पहले क्या ड्रॉ करना है आपको, एक रे ड्रॉ करना है ए एक्स। ए से 9.3 जितना डिस्टेंस लेके पॉइंट बी मार्क करना है। अब ये जो बी पॉइंट है उससे आपको 1 सेंटीमीटर और लेके यही रे पे आपको एक और पॉइंट मार्क करना है जिसका नाम देंगे हम सी। क्या बोला मैंने स्टूडेंट्स? पहले 9.3 जितना डिस्टेंस लेके एक पॉइंट मार्क किया, उसके बाद यहाँ से 1 सेंटीमीटर जितना पॉइंट लेके मार्क करेंगे उसको हम दे देंगे पॉइंट सी। ओके, अब हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, मिड पॉइंट फाइंड करेंगे एसी का। क्या फाइंड करेंगे? एसी का मिड पॉइंट। चलो एसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है। किसका ड्रॉ करना है? ए से सी का। तो कैसे ड्रॉ करते हैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर? तो आधे से ज़्यादा डिस्टेंस लेना है, एक आर्क ऊपर लगाएंगे, एक आर्क नीचे, और ए पॉइंट पे रख के सेम प्रोसीजर, एक आर्क ऊपर और एक आर्क नीचे। क्लियर है स्टूडेंट्स? अब ये दोनों जो आर्क जहां पे भी इंटरसेक्ट हुए उसको हम क्या कर देंगे, जॉइंट कर देंगे।
तो हमने यहाँ पे इसका ए और सी का मिड पॉइंट फाइंड किया, जिसको हम नाम देंगे पी, कोई भी नाम दे सकते हो आप, ठीक है, क्लियर, ओके। अब हम क्या करेंगे, ये जो पॉइंट है उसको P पे रखेंगे और A जितने रेडियस लेंगे, A जितना डिस्टेंस लेंगे, क्लियर। और यहाँ से एक सेमी सर्कल बना देंगे स्टूडेंट्स, राइट, ओके। इतना समझ में आ गया। अब हम क्या करेंगे, B पॉइंट से 90 डिग्री बनाना है, B पॉइंट से 90 डिग्री ड्रॉ करना है स्टूडेंट्स। या तो आप इससे कर सकते हो, प्रोटेक्टर से कर सकते हो, या तो डिवाइडर से कर सकते हो। तो हम डिवाइडर से करेंगे। B पॉइंट पे 90 डिग्री बनाना है, B पॉइंट पे। चलो 90 डिग्री कैसे बनाते हैं, कोई भी रेडियस ले लो, राइट। और यहाँ से क्या करेंगे, ये 60 का आर्क, ये 120 का आर्क, और इधर क्या हो जाएगा, दोनों के बीच में 90 डिग्री का आर्क। चलो क्लियर। अब B पॉइंट में से हमने परपेंडिकुलर जो ड्रॉ किया 90 डिग्री, कहाँ तक ड्रॉ करेंगे, ये लाइन कहाँ तक एक्सटेंड करेंगे, ये बड़े वाले सेमी सर्कल को जहाँ तक टच ना करे वहाँ तक। यहाँ पे जो टच किया उसको पॉइंट दे देंगे D। क्लियर है स्टूडेंट्स? ओके। सो ये जो हमें लाइन मिली ना आपकी B D, this line, this is what root nine point three. लेकिन ये तो यहाँ पे लाइन है, इसको हमें कहाँ पे रिप्रेजेंट करना है, नंबर लाइन पे। तो नंबर लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे इसको हम, राइट, ये नंबर लाइन पे हम उसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे स्टूडेंट्स, तो ये जो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक का, उसको हम इधर शिफ्ट कर देंगे, राइट। सो यहाँ पे जो पॉइंट मिला आपको ये वाला, उसे हम नाम दे देंगे, कोई भी नाम दे सकते हो, के। So this is what root nine point three. ये जो के पॉइंट है वो आपका क्या हो जाएगा, 9.3। क्लियर है students? So in this way you can represent root 9.3 on the number line. Clear? So I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। पहले क्या किया हमने, रे ए एक्स ड्रॉ किया, उसके बाद जितना डिस्टेंस दिया है 9.3, यहाँ से लेके 9.3 तक हमने एक पॉइंट ले लिया बी। अब बी से भी एक सेंटीमीटर जितना हमने आगे एक पॉइंट मार्क किया सी। अब ए से सी का डिस्टेंस लेके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे, जो यहाँ पे टच करेगा उसका नाम देंगे पी। क्लियर? पी पे सेंटर रख के एपी जितनी रेडियस लेके क्या बना देंगे, एक सेमी सर्कल।
अब बी पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, जो ये सर्कल को डी पे टच करता है, तो आपकी जो बी डी हो गई वो हो गई आपको रूट नाइन पॉइंट थ्री। अब इसको यहाँ से डिस्टेंस लेके नंबर लाइन पे शिफ्ट कर दो, right. So in this way you can represent the 9.3 on number line. अब इसके आपको स्टेप्स लिखने हैं स्टूडेंट्स, राइट। तो फर्स्ट स्टेप आपने क्या लिखा, चलो इधर लिखेंगे स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। चलो what is your first step, draw ray A X. पहले हमने क्या ड्रॉ किया, ए एक्स रे ड्रॉ किया स्टूडेंट्स, राइट, क्लियर। चलो उसके बाद सेकेंड स्टेप क्या है आपका, mark point B, mark point B कहाँ पे, on A X, on ray A x such that A B is equal to 9.3 centimetre. A B कितना हो गया आपका, ए से बी लेके nine point two, sorry nine point three centimetre. Now फिर क्या किया आपने, बी से भी एक सेंटीमीटर जितना और डिस्टेंस लिया, तो क्या लिखेंगे इधर, mark point C on ray A X such that, such that B C is equal to 1 centimeter. चलो नेक्स्ट फोर्थ स्टेप इज, अब हमें क्या करना है, ए से सी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है, तो क्या लिखेंगे, draw perpendicular bisector of line segment AC which intersect AC at P. कहाँ पे टच कर रहा है, P पे। अब हमने क्या किया, P को सेंटर लिया और AP जितनी रेडियस लेके एक सेमी सर्कल बना दिया। तो क्या लिखेंगे, fifth step, draw semi circle with centre P and radius AP. Okay, चलो सिक्स स्टेप ये हो गया। अब हमें क्या करना है, परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, कहाँ से, बी से, जो ये सेमी सर्कल को कहाँ पे टच करता है, डी पे। तो क्या लिखेंगे, draw perpendicular at point B, right, at point B which intersect semi circle at D. Clear? चलो यहाँ पे टच कर दिया तो ये जो आपकी बी डी हो गई वो क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, 9.3। Therefore B D is equal to root 9.3। अब इसको हम नंबर लाइन पे क्या करेंगे, शिफ्ट कर देंगे स्टूडेंट्स, राइट। सो क्या लिखेंगे, draw an arc with centre B and radius BD which intersect ray BX at K. तो हमने क्या किया, यहाँ से सेंटर लेके इतनी रेडियस लेके ये आर्क लगा दिया, जो पॉइंट पे टच किया उसको क्या नाम दिया, K, तो इसको K पे टच कर रहा है। क्लियर है स्टूडेंट्स? देयरफॉर नाइन्थ स्टेप क्या हो जाएगा, therefore point K represents under root 9.3 on number line. Okay students, so in this way you can represent the number on number line. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। So this was the question number 4 of exercise 1.5. This is the most IMP question. Now moving to the last question of this exercise, that is question number 5. Question number 5, rationalize the denominator. ये लास्ट वीडियो में भी हमने डिस्कस किया था कि कैसे हम इसको रेशनलाइज करते हैं। रेशनलाइज द डिनोमिनेटर। चलो चलो, the first question is 1 upon under root seven. इसको हमें रेशनलाइज करना है डिनोमिनेटर को। तो मैंने आपको बोला था स्टूडेंट्स, डिनोमिनेटर मतलब नीचे कभी इरेशनल नंबर आना चाहिए नहीं। तो इसको हम क्या करेंगे, उसी नंबर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो रूट सेवन से मल्टीप्लाई कर दो। चलो रूट सेवन वन ज़ा root seven upon root seven into root seven. कोई भी सेम नंबर रूट में दो बार आए तो वो रूट हट जाएगा और सिर्फ क्या बचेगा, सेवन। या तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, रूट सेवन का स्क्वायर, मतलब स्क्वायर स्क्वायर रूट कट, तो सिर्फ क्या बचा, सेवन, तो नीचे सेवन। तो this is the answer. Denominator आपका अब क्या हो गया, रेशनलाइज हो गया, राइट। चलो next question is one upon root seven minus root six. देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे ऐसा क्वेश्चन है one upon root seven minus root six, तो मल्टीप्लाई किससे करेंगे, रूट सेवन बीच में मैंने बोला था आपको मिडल में जो भी साइन है उसकी ऑपोजिट साइन से, तो यहाँ पे माइनस है तो इधर प्लस, तो root seven plus root two से हम ऊपर नीचे दोनों जगह पे मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। चलो अब इसको वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या मिलेगा? Same root seven plus root two, sorry root six, right. और नीचे a minus b a plus b, चलो a minus b a plus b है तो इसका एक्सपांशन क्या होगा? A square minus b square. तो क्या लिख सकते हैं इसकी जगह? रूट सेवन का स्क्वायर माइनस रूट सिक्स का स्क्वायर। ओके, तो आंसर क्या आएगा? ऊपर एज इट इज, नीचे रूट सेवन का स्क्वायर मतलब सेवन माइनस रूट सिक्स का square, square square root cut, तो आंसर क्या बचा? सिक्स। तो root seven plus root six upon seven में से सिक्स जाए तो वन। तो दिस इज दी आंसर। नीचे रेशनलाइज हो गया स्टूडेंट्स, राइट। चलो question number three is one upon root five plus root two. तो इसको हमें रेशनलाइज करना है स्टूडेंट्स। सो पहले तो क्वेश्चन लिख देते हैं। चलो किससे मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर नीचे, बीच में जो है उसकी ऑपोजिट साइन से, तो क्या लिखेंगे? Root minus root five minus root two upon root five minus root two. चलो वन के साथ मल्टीप्लाई करो, वही का वही नंबर मिलेगा आप पे। चलो यहाँ पे a plus b a minus b, तो a प्लस बी और a माइनस बी हो तो हम क्या लिख सकते हैं? A square minus b square. तो रूट फाइव का whole square minus root two का होल स्क्वायर। चलो ऊपर root five minus root two, नीचे रूट फाइव का square five minus root two का स्क्वायर टू, तो root five minus root two upon three, this is the answer. नीचे रेशनल नंबर आ गया students, right. Now the fourth question is one upon root seven minus two. तो पहले क्वेश्चन लिख देते हैं। चलो किससे मल्टीप्लाई करेंगे? रूट सेवन का रूट सेवन, मिडल में जो साइन है उसकी ऑपोजिट, इधर माइनस है तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? प्लस। चलो यहाँ पे <clears throat> ये जो नंबर है उसको वन के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर क्या मिलेगा? Root seven plus two upon, चलो a minus b a plus b, चलो a minus b a plus b हो तो क्या लिख सकते हो? A square minus b square, यानी रूट सेवन का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर। चलो यहाँ पे root seven plus two upon root seven का स्क्वायर क्या हो जाएगा स्टूडेंट? सेवन माइनस टू का स्क्वायर, यहाँ पे टू का स्क्वायर है तो टू का स्क्वायर फोर। चलो therefore root seven plus two upon seven में से फोर जाए तो three, this is the answer. Clear है स्टूडेंट्स? सो आई होप आपको ये क्वेश्चन नंबर फाइव समझ में आ गया होगा। So this was the end of exercise 1.5। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Just like this video, share it with your friends and subscribe my channel if you are new on this channel. Thank you.